महालक्षमी की भगतों तुम्हे कथा सुनाते हैं मावन कथा सुनाते हैं धनवैबों जिसके सुनने से घर में आते हैं हम कथा सुनाते हैं तेरा भक्त करे घुड़े गार कर सब का ही कल्यार तेरा भक्त करे घुड़े गार कर सब का ही कल्यार किसी समय के गाओं में एक प्राफड रहता था पूजा पाठ वो विधी विधान से निस दिन करता था सुभा सवेरे उठ जाता और कर गंगा असना सचे मन से करता था वो स्वी हरिकाजा पूजा के उप रात वो पीपल को भी जल देता पिच्छा में जो मिलता सब वे उसी में घर लेता एक दिन पीपल को जो ही इसी जिन वो आया पीपल के नीचे बैठी एक गण्या को पाया कोनी गण्या है वामण तो समझ न पाते हैं बावन कथा सुनाते हैं धनवैबों जिसके सुनने से घर में आते हैं हम कथा सुनाते हैं तेरा भक्ते करे गुड़गा पर सब का ही खल्या कन्या बोली बामण दे तुम सुननो मेरी मा बना के फुत्री मुझे पिता सी ले चलू अपने सा लेकिन बावन उस कन्या को साथ नहीं लाया सीचिक पीपल घर को वो सो बाविस लोटाया लेकिन पीपल को चस्रे में रोज वो आता था उस कन्या को पीपल के नीचे ही बाता था लेकिन भामण को कन्याती होने लगी चिन्ता चै कन्याती पहले ही घरला भी नहीं सकता इस चिन्ता में वो भामण दुर्बल हो जाते हैं बावन कथा सुनाते हैं धन बैभो जिसके सुनने से घर में आते हैं तम कथा सुनाते हैं तेरा भप्त करी गुड़गार पर सब कही खलाद रामर की पत्नी बोली है स्वामी बतलाओ चाहे जिन्ता का कारण मुझे को जरा समझा रामर ने उसे कन्या के बारे में बतलाया बोले मैं पीपल के नीचे उसे छोड़े आया बोली पत्नी कल उसको अपने संग ले आना अपने भाग का साथ में बोले कर आई दाना चैते छै कन्याओं का हम करते हैं पालन एक बेटी और आजाएगी क्या होंगे निर्धन सभेवदारी अपने अपने फाग कखाते हैं पावन कथा सुनाते हैं धन वैबो जिसके सुनने से घर में आते हैं तुम कथा सुनाते हैं तेरा भक्त करे गुड़गार तर सब का ही कल्याँ अगले दिन जब आमणी पीपल को जल्देने आया उस गंड्या को पीपल के नीचे ही मैठापाया कहने लगा के बोले हैं बेटी करना मेरी माँ ले आया ब्रामर कन्या तू फिर तो अपने साथ थी साख्छा क्रच्मी वो तो ऐसा हुआ चमतका निर्थन प्रामर के गर आगई खुसियों की मोचा प्रिक्षा में कूब आज था लगा उसे मिलने खुस हाली आने लगी घर में लगा चमन सा दिलने नसी खुसी से सभी वो जीवन अपना पिताते हैं आवन कथा सुनाते हैं नन्वै वो जिसके सुनने से घर में आते हैं तेरा भक्त करे गुड़गार कर सब का ही कल्यार तेरा भक्त करे गुड़गार कर सब का ही कल्यार बोली कन्या एक दिन के भोजन में बनाओंगी खुद अपने हाथों से बना कर तुम्हें खिलाओंगी माता बोली है बेदी तुम अभी बहुत छोटी दाल भात ना बनेगी तुमसे बनेगी ना रोटी बोली कन्या आप हमारी मत चिंता करो माता सभी तरहां का भोजन माता मुझे बनाने आता ऐसा स्वादिश्च भोजन फिर तो उसे कन्या ने बनाया तिप्त हो गए भोजन गर भर पेटून होने खाया फिर उसे ब्रामड के भाई घर में आ जाते हैं बामन कथा सुनाते हैं गन्वैबों जिसके सुनने से घर में आते हैं हम कथा सुनाते हैं आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दे सब्सक्राइब कर दे और ज़्यादा शेयर कर दे अगर आपको मेरी वीडियो से किसी तरह की भी हल्प मिलती होते हैं इसके लिए बैल आइकन पर प्रेस कर दे जिसे आपको मैंने नेक्स्ट वीडियो को नोटिफिकेशन मिल जाएगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ठ थांक्यू